इसका सबसे अच्छी बात ये है कि ये सीधा चलने के बजाय, जैसे मान लीजिए कि कोई कार है तो ऐसे चलता है ना, ऐसे मुड़ाया जाता है, अगर मोड़ना है तो तो मतलब मोड़ने में कुछ जगह लेता है कुछ, लेकिन ये जगह लेने की कोई ज़रूरत ही नहीं है।
हम्म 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 हम्म।
ये अगर यहाँ से इधर मोड़ना है ना तो बस इसका हैंडल मोड़िए और ये इधर कीजिए, ऐसे ही चलने लगेगा।
इधर भागने लगेगा।
हाँ इधर चलने लगेगा। इस ये हाँ हाँ कुछ दूर भी नहीं जाना है, डायरेक्ट मोड़िए।
हाँ ये बैक करना नहीं पड़ेगा। डायरेक्ट मोड़िए।
हाँ डायरेक्ट मोड़।
स्टेयरिंग मतलब दो चक्का नहीं, इसमें चारों चक्का में स्टेयरिंग।
हाँ पांचों चक्का में, क्योंकि इसमें पाँच है।
पाँच।
सर हाँ हाँ।
अच्छा इसमें पाँच चक्का है। थोड़ा एक बार दिखा दीजिए। देखिए ये जो स्टेयरिंग है, आप जिस एंगल में घुमाइएगा उधर ये घूम जाएगा, उधर घूम जाएगा और पांचों का पांचों घूमता है।
हाँ उसे हाँ, उधर ये घूम जाएगा, पाँचों का पाँचों घूमता है। हाँ इस परफेक्टली वर्क कर रहा है, इसमें कहीं भी बैटरी का यूज नहीं किया गया है।
हम्म
और ये जब तक धूप रहेगा तब तक हमारा कार चलेगा, धूप गायब कार गायब।
हम्म
<laughs> लेकिन इसमें बैटरी भी लगाया जा सकता है जो एनर्जी सेव कर। हमेशा हमारा जो गाड़ी होते हैं ना, कार वगैरह जो भी होते हैं, ट्वेंटी फोर आवर नहीं चलते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा एक से दो घंटा चलाते हैं हम लोग।
हम्म
और जो बाकी जो टाइम रहता है उस टाइम में हमारा अगर बैटरी हम लोग इसमें लगा दें, अभी तो फिलहाल हम लोग बैटरी नहीं लगाए हैं, लेकिन बैटरी लगा दें तो उस टाइम में ये एनर्जी भी सेव करेगा, मीन्स कंप्लीटली फ्री एनर्जी बोला जा सकता है।
हम्म हम्म हम्म।
ऐसा तो हाँ, ऐसे तो फ्री एनर्जी होता कुछ नहीं है, लेकिन इसको बोला जा सकता है।
उस
चलते हुए हम लोग खाना खा सकते हैं, मीटिंग कर सकते हैं, चार आदमी, चार आदमी, चार आदमी
कितने लोग बैठ के? चार आदमी बैठ के खाना खा सकते हैं, मीटिंग कर सकते हैं।
हाँ मीटिंग कर सकते हैं और चलाते हुए भी, लेकिन जो चलाएगा वो बेचारा उसके लिए दूसरा कोई खाना खिलाएगा।
हाँ। <laughs> मतलब लेकिन खा सकते हैं।
लेकिन खा सकते।
हम आपको एक ऐसी कार दिखाने जा रहे हैं जो दुनिया का इकलौता ऐसा कार होगा जो किसी भी एंगल में 360 डिग्री के एंगल में घूम जाएगा। आप दाएं बाएं आगे पीछे करने की जरूरत नहीं है। अगर जाम लग जाती है, अगर गाड़ी आप बैक करेंगे तो पता चलेगा कि पीछे एक गाड़ी है, आपने ठोक दिया। तो ये जो गाड़ी है इसमें ठोकने की कोई सुविधा नहीं है। आप जहां जिधर घूमना है, इधर भागना है इधर भागिए, उधर भागना है उधर भागिए, जैसे टार्जन मूवी में है ठीक वैसे ही ये जो कार है अजूबा है और इसको बनाया है hacker om भाई। इनसे जानते हैं कि आखिर ये कैसे बनाया है और इसको बनाने में कितना खर्च लगा, कितना दिन लगा और क्या-क्या इसमें खूबियां हैं। स्वागत है।
आपका भी बहुत बहुत स्वागत है।
अच्छा hacker om भाई, ये जो कार है इसमें पांच चक्का है।
हम्म
आमतौर पे अदर कार में देखा जाए तो चार ही चक्का है।
नहीं, इसको चार चक्का भी बनाया जा सकता है, लेकिन मैंने पांच चक्का बनाया है।
हम्म, इसका क्या खूबी है?
इसका सबसे अच्छी बात ये है कि ये सीधा चलने के बजाय, जैसे मान लीजिए कि कोई कार है तो ऐसे चलता है ना, ऐसे मुड़ाया जाता है, अगर मोड़ना है तो तो मतलब मोड़ने में कुछ जगह लेता है कुछ, लेकिन ये जगह लेने की कोई
हम्म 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 हम्म।
है।
ज़रूरत ही नहीं है। ये अगर यहाँ से इधर मोड़ना है ना तो बस इसका हैंडल मोड़िए और ये इधर कीजिए, ऐसे ही चलने लगेगा।
सबसे बड़ी बात यह है कि इसे आसानी से चलाया जा सकता है, जो बाइक चला लेता है ना।
इधर भागने लगेगा।
हाँ इधर चलने लगेगा। इस ये हाँ हाँ कुछ दूर भी नहीं जाना है, डायरेक्ट मोड़िए।
हाँ, ये बैक करना नहीं पड़ेगा। डायरेक्ट मोड़िए।
यार गजब, मजा
हाँ डायरेक्ट मोड़।
स्टेयरिंग मतलब दो चक्का नहीं, इसमें चारों चक्का में स्टेयरिंग।
आया, मजा आया।
हाँ पांचों चक्का में, क्योंकि इसमें पाँच है।
पाँच।
सर हाँ हाँ
अच्छा इसमें पांच चक्का। थोड़ा एक बार दिखा दीजिए। देखिए ये जो स्टेयरिंग है, आप जिस एंगल में घुमाइएगा उधर ये घूम जाएगा, उधर घूम जाएगा।
हाँ उसे हाँ, उधर ये घूम जाएगा।
पाँचों का पाँचों घूमता है।
और पाँचों का पाँचों घूमता है।
हाँ।
इसकी और क्या क्या खूबियाँ है?
आ, इसका सबसे और खूबी ये है कि ये इलेक्ट्रिक है और इसका जो मैकेनिज्म जो है ना ये बहुत ही सिंपल है।
हम्म, हम्म, हम्म।
इसे अगर कोई बनाना भी चाहे तो वो बना सकता है।
अगर मोटर कंपनी कोई आपको ऑफर दे कि आइए हमको ये car बना के दीजिए तो बना दीजिएगा।
नहीं बिल्कुल नहीं क्योंकि मुझे नया चीज़ बनाना है।
अच्छा नया चीज़ बनाना है।
क्योंकि मैं car कम मैं चीज़ों को नया बनाने के लिए हमेशा प्रयास करता हूँ और नया बनाने में मुझे इंटरेस्ट है।
हम्म। अच्छा महिंद्रा अगर महिंद्रा जी हैं आनंद महिंद्रा जी अगर ऑफर करे आपको तो बनाइएगा कि नहीं?
कम नहीं बिल्कुल नहीं।
नहीं बनाइएगा।
<laughs> क्योंकि आ, मेरा इंटरेस्ट ही कुछ अलग है।
अच्छा इसमें और क्या क्या सुविधा जैसे आपने बोल रहे हैं एनर्जी ये एनर्जी है।
हम्म।
ठीक रेडी? अब चलिए इस car को हम चला के दिखाते हैं। चल जाएगा car?
हाँ बिल्कुल चलिए चलाते हैं।
चलेगा कि दौड़ेगा?
दौड़ दौड़ेगा नहीं ये रेस भागेगा।
जिस एंगल में भगाइए।
हाँ जिस एंगल में।
चलिए आप देखिए ये भाई साहब भगा रहे हैं और किस तरह से चला रहे हैं।
लेकिन इसका सबसे सबसे बड़ा बात अगर आपको नहीं आता चलाने तो इसे नहीं चला सकते नहीं तो क्या होगा?
एक्सीडेंट।
एक्सीडेंट।
चलिए एक बात बताइए और चीज़ कि इसमें जैसे आप बता रहे थे कि सोलर एनर्जी है, इलेक्ट्रिक है, प्लस में और क्या क्या खूबियाँ हैं?
ये सोलर से इसको हम लोग सोलर से चला रहे हैं ठीक है ना?
हम्म हम्म हम्म।
ये सोलर से परफेक्टली वर्क कर रहा है इसमें कहीं भी बैटरी का यूज़ नहीं किया गया है।
सबसे बड़ी बात यह है कि इसे आसानी से चलाया जा सकता है, जो बाइक चला लेता है ना।
और ये जब तक धूप रहेगा तब तक हमारा car चलेगा। धूप गायब car गायब। <laughs> लेकिन इसमें बैटरी भी लगाया जा सकता है जो एनर्जी सेव कर हमेशा हमारा जो गाड़ी होते हैं ना car वगैरह जो भी होते हैं ट्वेंटी फोर आवर नहीं चलते हैं।
यार गजब, मज़ा आया मज़ा आया।
हम्म
ज़्यादा से ज़्यादा एक से दो घंटा चलाते हैं हम लोग। और जो, जो बाकी जो टाइम रहता है उस टाइम में हमारा अगर बैटरी हम लोग इसमें लगा दें अभी तो फ़िलहाल हम लोग बैटरी नहीं लगाए हैं लेकिन बैटरी लगा दें तो उस टाइम में ये एनर्जी भी सेव करेगा।
हम्म।
मीन्स कंप्लीटली फ्री एनर्जी बोला जा सकता है।
हम्म हम्म उस
ऐसा तो हाँ ऐसे तो फ्री एनर्जी होता कुछ नहीं है लेकिन इसको बोला जा सकता है। अगर जो फ्री एनर्जी का जो चीज़ दिखाते हैं ना लोग उसको हम लोग फ्री एनर्जी नहीं बोलते हैं लेकिन ऐसा कुछ हो जो कम कॉस्ट में हो जाए उसे हम लोग फ्री एनर्जी कह सकते हैं।
हम्म। हम्म।
तो उस तरह का car ये बन गया।
उसके बाद आगे क्या फंक्शन?
और ये है कि इस पर हम लोग टेबल लगाए हुए हैं। इसमें आ, आ, ये क्या है कि आ, चलते हुए हम लोग खाना खा सकते हैं मीटिंग कर सकते हैं चार आदमी चार आदमी चार आदमी।
कितने लोग बैठ के? चार आदमी बैठ के खाना खा सकते हैं, मीटिंग कर सकते हैं।
हाँ मीटिंग कर सकते हैं और चलाते हुए भी।
हाँ।
लेकिन जो चलाएगा वो बेचारा उसके लिए दूसरा कोई खाना खिलाएगा।
<laughs> मतलब लेकिन खा सकते हैं।
लेकिन खा सकता है।
अच्छा एक बात बताइए ओम भाई, इसको बनाने में ये सब कहाँ से लाए हैं? कबाड़ से लाए हैं क्या?
आ, हाँ कबाड़ से ही लगा हाँ।
देखिए ये कबाड़ से ला के क्या हुआ?
स्क्रैप हाँ।
दूसरा ले लीजिए। अब देखिए ये ओम भाई जो है कबाड़ से ला के एक ऐसा car बना दिए हैं जो 360 डिग्री में ये जिधर आपको घुमाना है, जिस एंगल में घुमाना है, दाएँ बाएँ, केवल उड़ नहीं सकता है, बाकी सारा खूबियाँ इसमें है जो फिल्मों में दिखता है।
नहीं नहीं। नहीं उड़ने के साथ साथ पानी में भी नहीं चल सकता है।
अच्छा <laughs> ये पानी में और उड़ नहीं सकता, लेकिन प्रयास कीजिएगा तो पानी में आप चला सकते हैं।
हाँ पानी में तो चलाया जा सकता है लेकिन उड़ने के लिए तो इसमें बहुत ज़्यादा खर्चा करना पड़ेगा और उसके लिए चाहिए होगा हमें सपोर्ट।
हम्म। हम्म।
अगर आप लाइक करते हैं वीडियो को, हमारे वीडियो को लाइक करते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, तब मे भी वो भी पॉसिबल हो जाए।
हम्म। उड़ा भी दीजिएगा इसको।
हाँ, लेकिन उसके लिए चाहिए सपोर्ट।
सपोर्ट। देखिए इनका एक चैनल है जो कि hacker om के नाम से है, यूट्यूब फेसबुक दोनों पे मिलेगा। इसको आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और सपोर्ट कीजिए, तो ये जो car है आने वाले समय में उड़ेगा और पानी में तैरेगा भी।
हाँ भाई, सबसे बड़ी बात ये है ना कि उड़ाने के लिए कार्बन फाइबर का जरूरत पड़ेगा, जो कि एक हल्का मटेरियल होने के साथ साथ बहुत ज़्यादा महंगा होता है।
हम्म।
और अगर हम लोग लोहे से उड़ाने के लिए सोचे ना, तो ऐसा करना बिल्कुल पॉसिबल ही नहीं है। लोहा से इतना ज़्यादा वजन हो जाएगा और उतना थ्रस्ट पैदा ही नहीं होगा, तो कहाँ से उड़ेगा, ठीक है ना।
हम्म।
इसीलिए कार्बन फाइबर चाहिए और उसके लिए पैसा लगेगा।
बिल्कुल, hacker om भाई ने बना दिया ऐसा car जो किसी एंगल में, जिस एंगल में आप घुमाना चाहें घुमा सकते हैं। आप देख भी रहे होंगे वीडियो में कि किस तरह से घूम रहा है। और सबसे बड़ा फायदा यह है कि आपको जाम से फ्री, मतलब जाम आपको नहीं मिल सकता। अगर इधर खाली है तो इधर भाग जाइए, इधर खाली है तो इधर भाग जाइए, आगे खाली है तो आगे भाग जाइए, पीछे खाली है तो पीछे भाग जाइए।
पीछे भाग।
बैक करने की समस्या नहीं, यूं कटिए यूं निकल जाइए, लफड़ा उफड़ा भी नहीं होगा किसी से।
बिल्कुल लफड़ा नहीं होगा।
चलिए, जय हिंद।
जय हिंद।